कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अभी सभी आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे। हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी और यहां पर जो है बहुत ही जल्दी बहुत ही तेज़ी से हम तरंग प्रकाशिकी के जो है बहुत सारे टॉपिक्स को पढ़ने, पढ़ने में सफल रहे हैं। हम लोगों ने बहुत सारी बातें की और आखिरी बात जो हम लोगों ने की थी वो था यंग का द्विस्लिट प्रमेय। द्विस्लिट प्रमेय के बारे में सभी बातें कर लेने के बाद में अब हम बात करने वाले हैं जो आखिरी है प्रकाश का विवर्तन। प्रकाश का विवर्तन होता क्या है? जब भी जो है प्रकाश की किरण जो है किसी एकदम पतले से छेद से गुजारी जाती है तो वह किनारों से मुड़ जाती है और किनारों से मुड़ जाने के बाद में वह आ, इस प्रकार का पैटर्न जो है दिखाई देता है जहाँ पर जो है हमको घटते बढ़ते प्रकाश की फ्रिंजें दिखाई देती हैं और इसी को जो है प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। इसके बारे में जो है आगे भी देखते हैं। सबसे पहले हाइगन का जो सिद्धांत था उसके बारे में हम बात करते हैं, प्रारंभ, प्रारंभिक और उसके बाद में द्वितीयक तरंगिकाओं के बारे में हम लोगों ने पहले भी बातें की हैं। द्वितीयक तरंगिकाओं के बाद में जो है क्या होता है कि किसी भी जो है एक पतले से छेद में जो है क्या हो रहा है कि यहाँ पर प्रकाश की किरणें मान ली जाए एक दूसरे के समांतर जो है तरंग बनाते हुए आ रही हैं, तो यहाँ पर हम द्वितीयक तरंगिका की जो है कल्पना करेंगे और इस द्वितीयक तरंगिका के कारण जो है यहाँ पर फिर से हमें नई तरंगें मिलने लग जाएंगी जहाँ पर घूमता हुआ प्रकाश का जो है हमको इस प्रकार से व्यवस्था दिखाई देगी। अब जो है हमको समझने वाली बात क्या है, यहाँ पर जो है दो प्रकार के विवर्तन होते हैं। पहला है फ्रेनेल विवर्तन और दूसरा है फ्राउनहोफर विवर्तन। फ्रेनेल विवर्तन में जो है हम क्या देख रहे हैं कि प्रकाश का स्रोत जो है एक निश्चित दूरी पर है, इसके कारण जो है प्रकाश की किरणें जो है इस प्रकार से बिखरती हुई हमें दिखाई दे रही हैं और इनका जो है विवर्तन होने के बाद में जो हमें पर्दे पर जो है दिखाई देने वाला है जो पैटर्न दिखाई देगा वह भी एक निश्चित दूरी पर ही बनेगा। इसके बाद में जो है हम फ्राउनहोफर विवर्तन के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया कि निश्चित दूरी पर रखे हुए प्रकाश स्रोत से भी जो है हम लोगों ने समांतर रेखाएं प्राप्त करने के लिए एक लेंस लगा दिया। अब जो हमको एक दूसरे के समांतर जो है प्रकाश की किरणें दिखाई दे रही हैं, इसका मतलब यह है कि जो आ, ये जो वेव वेव फ्रंट है वो जो है हमको एक समांतर दिखाई देगा। अब हम क्या करते हैं कि इसमें से जो है, क्योंकि ये बहुत पतला सा जो एक छेद है तो इसमें से गुजरने वाले प्रकाश के बारे में बात करेंगे। यहाँ हम क्या जो है ट्रिक लगाते हैं, आप ध्यान से देखिए कि यदि जो है हमको यहाँ पर जो है दीप्त या अदीप्त फ्रिंज प्राप्त करना है, यानी कि विवर्तन में जो है हमको संपोषी या विनाशी विवर्तन जो है वो प्राप्त करना है, तो हम क्या देखेंगे, हम ये देखेंगे कि यदि ये जो है लैम्डा लैम्डा के बराबर है, तो इसको जो है हम दो हिस्सों में बांट देंगे। यहाँ पर लैम्डा बटा दो हो जाएगा, यहाँ पर लैम्डा बटा दो हो जाएगा और यहाँ पर भी लैम्डा बटा दो हो जाएगा। इसका मतलब है कि यहाँ पर जो पहली प्रकाश की जो है तरंग जो है यहाँ पर दिखाई देती है, उससे यहाँ पर बीच के बाद में जैसे मान लेते हैं कि हज़ार तरंगे हैं, तो पहली पहली प्रकाश की तरंग को पाँच सौ एकवीं तरह प्रकाश की तरंग से जो है लैम्डा बटा दो पथांतर दिखाई देगा और इसके कारण जो है हमको यहाँ पर कुल मिला के विनाशी व्यतिकरण दिखाई देगा। इसके विपरीत जो है हम क्या देखते हैं कि यदि जो है हम आ, ऐसा जो है किसी स्थिति में है जहाँ पर यहाँ पर तीन लैम्डा बटा दो इस प्रकार से जो है पथांतर जो है दिखाई दे रहा है, तो ऐसी स्थिति में हम क्या देखेंगे कि पूरी की पूरी तरंगिकाओं को जो है हम तीन हिस्सों में बांट देंगे। और यहाँ पर हम देखते हैं कि मान लीजिए कुल मिला के 1500 तरंगे हैं, तो इसमें से जो है पहली तरंग और पाँच सौ एकवीं तरंग के बीच में जो है संपोषी विनाशी विनाशी व्यतिकरण होने के कारण इस तरीके से एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा। दूसरा और पाँच सौ दोवां, या हम कह सकते हैं कि चार सौ निन्यानवेवां और नौ सौ निन्यानवे वाली जो तरंग है ये एक दूसरे को कैंसिल कर ली होंगी, लेकिन बचा हुआ लैम्डा बटा दो तरंगे जो हैं वो ना तो संपोषी ना तो विनाशी किसी भी प्रकार के व्यतिकरण का शिकार नहीं होंगी और इसी के कारण यहाँ पर हमको दीप्त प्रकाश फ्रिंज की मौजूदगी नजर आएगी। इसके बाद में हम लोगों ने क्या देखा था कि जो है सब हम लोगों ने निष्कर्ष निकाला और हमको जो है दिखाई देता है कि हमको जो यहाँ पर पैटर्न दिखाई देगा उसमें जो है जो बीच की जो प्रकाश फ्रिंजें हैं वो जो है बहुत ज़्यादा चमकीली और बहुत ज़्यादा चौड़ी होंगी और उसके बाद में क्रमशः यहाँ पर प्रकाश की तीव्रता में कमी आती हुई हमें दिखाई देती है। इस चीज़ को जो है यहाँ पर उच्चिष्ट और निम्निष्ठ के रूप में जो है लिखा गया है और इसके बारे में हम लोगों ने डिटेल पढ़ाई कर ली है, हम सिर्फ रिवीजन कर रहे हैं। इसके बाद में जो है यहाँ पर जो है किरण प्रकाशिकी की वैधता और फ्रेनल दूरी के बारे में बताया गया है। फ्रेनल दूरी वो न्यूनतम दूरी है जिस पर जो है हमें प्रकाश का जो है फैलाव या स्लिट के जो है आकार के बराबर दिखाई देता है। उससे कम होने पर जो है क्या होगा कि हमें स्लिट के आकार से कम या ज़्यादा जो है विवर्तन दिखाई देगा और हम स्पष्ट रूप से देख नहीं पाएंगे। यही वो नियम है जिसके कारण जो है हम आ, ये तय कर पाते हैं कि किसी भी प्रकाशिक यंत्र से जो है दो बिंदुओं को स्पष्ट रूप से देखने के लिए जो है जो हमारी जो विभेदन क्षमता होती है उसके बारे में ये बात करता है। ठीक है, तो इसके बाद में इस तरीके से हम पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर लेते हैं। आ, ये वाला जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो गया है। इसके अलावा छोटे-छोटे बहुत सारे प्रभाव हैं, जैसे कि जो है आ, हम जो है डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट जो है होता है, हम लोगों ने जो है लेंस के बारे में पढ़ा है, उसके लिए जो है लेंस बोलता हूँ, फ्रिंज के बारे में पढ़ा है।
प्रिज्म के बारे में पढ़ा है। प्रिज्म का जो है एक डेरिवेशन जो है वो आपसे पूछा जाता है। तो लगभग लगभग जो है हम लोगों ने पूरे चैप्टर को एक बार बहुत ही सरसरी निगाह से देख लिया है। इसके अलावा भी यदि आपको जो है कोई समस्या होती है तो आप क्या करेंगे, हमारे एप्लीकेशन में जाकर हमारी पुरानी वीडियोस जो अपलोडेड हैं या यूट्यूब में भी जो है आपको हमारे प्लेलिस्ट में वीडियोज़ मिल जाएंगी। जिस भी टॉपिक में आपको कोई आ, समस्या हो, परेशानी हो, उस टॉपिक से जुड़े हुए वीडियोज़ आपको मिलेंगे, आप ज़रूर देखें। मिलते हैं हम अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।